देश की राजनीति में आजकल कुछ न कुछ देखने को मिल ही जाता है। अभी अभी देश के 5 राज्यों में नई सरकार बनी है। वहीं पश्चिम बंगाल से भी एक चौंकाने वाला मामला सामने आया है, जहां पश्चिम बंगाल विधानसभा के बजट सत्र का आखिरी दिन हंगामेदार रहा। बीजेपी और टीएमसी के विधायकों में जमकर हाथापाई हुई और कपड़े भी फाड़े गए। इस घटना के बाद 5 बीजेपी विधायकों को सस्पेंड कर दिया गया। बीजेपी ने आरोप लगाया है कि जब उसने बीरभूम मामले पर चर्चा की मांग की तो टीएमसी के विधायकों ने आपा खो दिया और हाथापाई की। इस दौरान बीजेपी विधायक मनोज तिग्गा के साथ मारपीट की गई। इसके बाद बीजेपी के विधायकों ने सदन से वॉकआउट कर दिया। बताया जा रहा है कि इस हाथापाई में टीएमसी के विधायक आसित मजूमदार को भी कथित तौर पर नाक पर चोट आई है। उन्हें एसएसकेएम में ले जाया गया है। बीजेपी विधायकों ने बताया कि विधानसभा के बाहर भी विरोध प्रदर्शन किया। उन्होंने दावा किया है कि उनके साथ मारपीट की गई है और वेल में प्रदर्शन के दौरान सिक्योरिटी गार्ड ने धक्का भी दिया। बीजेपी ने सदन में बीरभूम हिंसा मामले में बहस की मांग की और फिर विरोध करना शुरू कर दिया। इसके बाद सदन में स्थिति बिगड़ गई और दोनों पक्षों के बीच हाथापाई शुरू हो गई। इस घटना का एक वीडियो बीजेपी के IT cell के चीफ अमित मालविया ने ट्वीट किया, जिसमें बीजेपी और टीएमसी विधायक आपस में हाथापाई करते नजर आ रहे हैं। तो इस खास खबर में अभी के लिए इतना ही। बाकी की तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए JJN News. नमस्कार।